मंगल सूत के जो 19, 20 और 21 नाम के जो मोती है वो बड़े इंपोरेंट है मोती का मतलब मनके हैं, जोयल हैं, रतन हैं जो भारत की महिलाएं अपने मंगल सूत में धाण करती हैं, पैंती हैं उनको समझ लेना चाहिए कि उनके हर एक मोती का एक-एक मतलब है जो 38 मोती वो पैंती हैं, 19 इधर, 19 इधर और ये काले रंग के पिले धागे मोते हैं पिले का मतलब है भगवान बुद्ध के चीवर के रंग से मिलते जुलते हैं धागा होता है, भगवान बुद्ध में दी हैं परोके इसलिए जो महिला हैं वो इनके कुण तो भूल गई और मंगल सूत की एक कंप्टिशन हो गया कि मेरा मंगल सूत सौने का कितना अच्छा और तेरा कैसा इसके जो सूत नंबर 19 है वो इस पिकार है आरती, वीरती, पापा आरती, वीरती, पापा आरती का मतलब है आरती रत जो रहते हैं रत रहना जो होता है उसको बोलते हैं प्रेम या आ सकती यानि कि आप जब किसी चीज में रत रहते हैं तो प्रेम और आ सकती हो गई और आरती का मतलब है कि आप उसमें रत ना रहें आरती का मतलब अनाशक्त रहें और वीरती का मतलब है वीत रागी बने यानि उसमें रत ना रहें उससे विमुक रहें वीरती तो आरती वीरती यानि कि जो आशक्ती है उससे दूर रहें अनाशक्त रहें और वीरती का मतलब है उससे दूर रहें जो जिसमें आप रत रहते हैं प्यार में आ पाप, यसे बुद्धा का मतलब है, बुद्ध ऐसे पापा का मतलब पाप, यानि पाप से दूर रहें और उसमें आशक्त ना हो, तो पाप से दूर रहने के लिए जो परिवार पाप से दूर रहता है, पाप कर्मों से दूर रहता है, उसकी सो बीमारियां तो वैसे ही खतम हो जब भी आप मन में पाप लेके आएंगे, गलत काम लेके आएंगे, आपको बीमारी होगी ही होगी, आपको प्रेसानी होगी ही होगी, इसलिए पाप करमों से दूर रहना चाहिए, आरती रहना चाहिए और वीरती रहना चाहिए, यह है मंगल सूत नमबर 19, मंगल सूत नमबर 20 है मज़ पाना चे संयमों मज़ पाना चे संयमों यानि कि चे माने और मज़ पाना मतलब है मद पान से और संयम माने दूर रहना चाहिए संयम में तो रहना चाहिए उसमें रत नहीं रहना चाहिए तो मज़ पान से दूर रहें जो ऐसे जितने भी पीने की चीज़े हैं, जिनमें मद है, नशा है, नशिली चीज़े हैं, उनसे दूर रहें ये है महा मंगर सूत का नोती नमबर 20 और 21 है अप मादो चै धम मेसू धम मेसू का मतलब है धम में जो धम है, जो प्राकरतिक नियम है, जो भग्मान बुद्धन धम सिकाए हैं, अच्छे चीज़ बातें सिकाई हैं, उसमें एप्रमाद रहें यानि कि उसमें रत ना रहें, एप्रमाद के साथ में धम को करें पिरमाद के साथ में ना करें पिरमाद का मतलब है कि आप आलस या आप ये क्याज करूंगा, कल करूंगा या कोई बुराई या कोई पापकर्म के साथ में ना करें बिल्कुल बिलाग होगे करें वीतराग होगे करें और बिल्कुल अलग तरह से उसको बिना किसी प्रमाद के उसे करें यह है महा मंगल सूत नमबर वैसे इसको साथ वोते सूत नमबर और टोटल यह आता है उन्निस बीस इक्यस इस प्रकार से आरती वीरती पापा मज्जपाना चे सैयमो अप मादो चे धम्मेसू एतन मंगल मुत्तमम यानि कि यह भी मंगलों में उत्तम है अगर आप पाप से बिलकुल विमुख रहते हैं अनाशक रहते हैं दूर रहते हैं मज्पान में कोई सैयम रखते हैं कोई मदपान नहीं करते हैं और जो धम है धम के अंदर आप एप्रमा से करते हैं तो ये भी महा मंगल सूत हैं धन्यवाद आपने मंगल सूत का नाम सुना होगा बड़ी-बड़ी एमोशनल पिच्चर आती है मंगल सूत के उपर इस तरही अपनी जान देने को त्यार होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर وہ मंगल सूत पे हाठ डाले तो हीरों को गुस्सा आ जाता है जो महिला है वो आगबबुला हो जाती है उसमें सक्ती आ जाती है मेरा मंगल सूत छीना तो समझो मेरे पती के प्राण छीन दिये ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सूत की डालते हैं ताकि मंगल सुत्र बिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सुत्र में जो मनके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सुने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज्यादा होती है मंगल सूत्र बेसिकली एक गले में पहनने का ऐसा एक अभुशन है एक ऐसा विभुशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और टेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सूत्र के वारे में आपको इसे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सूत्र जो है वो पुरसों के और महिलाओं के यानि के जो नर हैं और नारी हैं दौनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूड़े भी पहन सकते हैं सब भी पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सूत्र बहुत कमाल की चीज़ है उसको पहनना चाहिए और अगर आप उसे पहनते भी नहीं है तो कोई बात नहीं मंगल सुत का मतलब है जो कल्यान करे यानि मंगल और सुत्र यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत्र बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करे और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सुत्र हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सूत इन सूतों को ये सूतों लोगों का कल्यान करते थे बुद्ध की वाणी है 38 उन्होंने बताएं 38 महिलाओं के लिए पुर्सों के लिए बच्चों के लिए सबी के लिए समान है सबी इक लिए बरावर हैं, खाली महिलाओं के लिए नहीं है, मगर पुरुसों ने इन नियमों पर चलना बंद कर दिया, इसलिए पुरुसों ने इसकी महिमा खत्म कर दी, और महिलाओं को जबर जस्ती दिया गया कि तुम्हें ये मंगल सूत्र मानने पड़ेंगे तुम्हें याद रहे इसलिए तुम्हारे गले में ये उन्निस उन्निस मनकों की माला यानि कि उन्निस मोती इधर हैं मणी इधर हैं और उन्निस मणी इधर हैं काले रंग की काले मतलब काले लोग होते थे इसमें काले हैं और जो भगवाने बताई हैं इसलिए पीले धागे में हैं आपको याद रहें इसलिए उनको 38 मनकों को आप गले में डाल लीजिए और बीच में एक धम चक डाल लीजिए जो बाद में आया तो आपको याद रहेगा कि यह धम की बात हैं कल्यान की बात हैं ये उसका पिर्तीक बना, जब लोगोंने उन बातों पर चलना छोड़ दिया, तो खाली ट्रेडिसन रह गया, परमपर रह गई, लोग ये तो भूल गए कि वो मंगल क्या थे, मंगल सूत क्या थे, मंगल बचन क्या थे, वो कौन सी कल्यानकारी बात थी, वो कौन सी गुड जो स्वनकार थे, उनके मजे आगे, वो वहाँ अपना धंदा करने लगे, और उसके हसाब से उनके मंगल सूत बिखने लगे, फिर ट्रेडिशन बन गया, और फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड दिया, बेसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा, तो उसका जीवन बच तो वो जो मंगल सूत हैं, या महा मंगल सूत हैं, वो सारे मंगल सूत भगवान बुद्ने बताए हैं, आप सभी से ये निविदन हैं, कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या permission लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद बुद्ध थंशर नूद्ध रच्चामी धंद्मंस्वाद नच्छामी जन्गं सरुनु